नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले कि भारत में फोन टैपिंग कैसे की जाती है और फोन टैपिंग करने के कौन से कानून हैं हमारे देश के अंदर। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। साथ ही साथ आपको पता चलेगा कि फोन टैपिंग होती क्या है, मतलब कि दो लोग आपस में बात कर रहे हैं तो उनकी बात को सुनना, यानी बीच में ही कनेक्शन को ब्रेक करके एक तरीके से उनकी बात को सुनना ही क्या कहलाता है, फोन टैपिंग कहलाता है। तो इन तमाम बातों को बहुत अच्छे तरीके से इस वीडियो में कवर करेंगे। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता दूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, तो जाकर आप वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो कुछ भी लिखने का नहीं है, सही सोचो कि सर इतना कुछ लिखना पड़ेगा, नहीं, सब कुछ आपको लिखा लिखाया मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, हाल ही में एक राजनेता, राजनेता हैं ये कहाँ के, मुंबई के, शिवसेना के एमपी हैं राज्यसभा के। इन्होंने दावा किया जो केंद्र सरकार जो है वो क्या कर रही है, आईपीएस, एक आईपीएस ऑफिसर है, उन आईपीएस ऑफिसर का नाम है रश्मि शुक्ला। रश्मि शुक्ला तो ये कह रहे हैं, एमपी का कहना है, ये जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है इनका नाम है संजय राउत, ये कह रहे हैं कि जो केंद्र सरकार है वो एक आईपीएस ऑफिसर रश्मि शुक्ला को बचा रही है। किस लिए बचा रही है सरकार? वो यहां पर उनके खिलाफ एक FIR दर्ज थी मुंबई के अंदर कि ये फोन टैपिंग के अंदर शामिल थी, उनके ऊपर एक जांच चल रही है और सरकार कहीं ना कहीं इनको बचाने की कोशिश कर रही है। और यहां से ये मुद्दा हमारे सामने आ जाता है। खैर, ये तो पॉलिटिकल बयानबाजी हो जाती है, हमारे एग्जाम में ये नहीं आता। हमें फोकस करने हैं कि इसमें फोन टैपिंग जो निकल कर आया है तो इसके, इससे रिलेटेड कानून को हम देखने वाले हैं। अब फोन टैपिंग क्या है और भारत में फोन टैपिंग कैसे की जाती है। सबसे पहले फोन टैपिंग का मतलब, फोन टैपिंग का मतलब होता है कि जानकारी प्राप्त करना एक सीक्रेट तरीके से, यानी गुप्त रूप से, किसी संचार चैनल से, मतलब खासकर यहां पर बात की जाती है टेलीफोन की, और यहां पर टेलीफोन दो लोगों की आपस में बात सुनना या उन बात को रिकॉर्ड करना, ये फोन टैपिंग कहलाता है हमारे देश में। यूएसए में, यानी दूसरे देश में, यूएसए में इसे वायर टैपिंग कहते हैं या फिर इसे इंटरसेप्शन, इसका एक अलग नाम भी दिया जाता है। मतलब ये सारा फोन टैपिंग है, वायर टैपिंग होगी या इंटरसेप्शन हो गया या फोन टैपिंग, ये सारे एक ही नाम आ जाते हैं। और फोन टैपिंग केवल एक तरीके से अधिकृत, अधिकृत तरीके से संबंधित विभाग की अनुमति लेकर ही की जा सकती है। यानी अगर फोन टैपिंग करनी है तो एक यहां पर रिक्वेस्ट डालनी पड़ती है, मतलब कि एक होता है कि सरकार से पहले इजाजत लेनी पड़ती है कि हम फोन टैपिंग कर रहे हैं, एक अधिकारी नियुक्त किया जाता है। अभी आपको पता चलेगा कि कौन से अधिकारी के द्वारा यहां पर फोन टैपिंग की इजाजत दी जाती है, तो वहां पर वो एक इजाजत के तौर पर ही फोन टैपिंग होगी। ऐसे नहीं कि कोई भी जाकर कहेगी कि सर्विस प्रोवाइडर को कि भाई मुझे ना यहाँ पर फोन टैपिंग करनी है इस बंदे की, तो ये नहीं चलेगा। क्लियर?
अब फोन टैपिंग यदि अनधिकृत यानी अगर गैर कानूनी तरीके से की जा रही है तो एक अवैध है। इससे क्या होगा, आपकी प्राइवेसी भंग हो रही है और इससे जो जिम्मेदार व्यक्ति है उसके खिलाफ कार्रवाई होगी, आपराधिक मुकदमा उसके खिलाफ चलाया जा सकता है। हमारे देश के अंदर आर्टिकल 21 है। अच्छा, 21 क्या कहता है? आर्टिकल 21 बात करता है हमारे देश में पर्सनल लिबर्टी, यानी कि यहाँ पर कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन या उसकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता से आप वंचित नहीं कर सकते हो। उसकी खुद की एक प्राइवेसी है, उस, उसकी खुद की एक पर्सनल लिबर्टी है। यहाँ पर ये आर्टिकल 21 हमें इतनी पावर देता है। लेकिन एक ध्यान रखना, कॉन्स्टिट्यूशन में एक बात है कि कोई भी आर्टिकल आपका, कोई भी आर्टिकल आपका एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट का मतलब उसको इतनी पावर नहीं दी गई है कि सरकार उसके ऊपर कुछ भी ना करे। मतलब अगर ये बोल दिया कि स्वतंत्रता है, आपको जीने की स्वतंत्रता है, आपकी पर्सनल लिबर्टी है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप गैर कानूनी काम ही करने लग जाएं अपने प्राइवेसी के तौर पे। आप किसी की, किसी को बाहर देश, किसी दूसरे देश में अपने ही देश की सीक्रेट इंफॉर्मेशन भेज रहे हो और कह रहे हो कि ये तो मेरी प्राइवेसी है, ये नहीं चलेगा ना। तो यहाँ पर इसके ऊपर भी रेस्ट्रिक्शंस हैं, लिमिटेड रेस्ट्रिक्शन यहाँ पर लगाए गए हैं, लिमिटेड की गई है इस चीज को भी। अब यहाँ पर एक नागरिक अपनी व्यक्तिगत निजता के अलावा जो अपने परिवार, अपनी शिक्षा, विवाह, मातृत्व, बच्चे और वंश की वृद्धि से संबंधित उसे गोपनीयता का अधिकार है, उसे सीक्रेट का मतलब कि उसे प्राइवेसी का अधिकार आता है। ये सारा किससे आता है? आर्टिकल 21 से आता है इसको। अब यहां पर फोन टैपिंग कौन कर सकता है? देखिए, राज्य स्तर पर अगर बात करें तो राज्य स्तर पर पुलिस को फोन टैप करने का अधिकार होता है। केंद्र स्तर पर अगर बात करें तो केंद्र स्तर पर आपके सामने इतनी सारी एजेंसीज लिखी हुई हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो हो गई, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीबीआई होगी, ईडी यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टर हो गया, नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो होगी, central board of direct tax हो गया, डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस होगी, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी हो गई हमारे सामने, रो यानी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग्स होगी, डायरेक्टरेट ऑफ सिग्नल इंटेलिजेंस होगी, दिल्ली पुलिस कमिश्नर होगी। तो ये सारी तमाम जो एजेंसीज हैं वो फोन टैपिंग कर सकती हैं, इनके पास ये पावर होती है। अब भारत में फोन टैपिंग नियंत्रण करने वाले कोई कानून है या नहीं, किस कानून के तहत होता है? ऑब्वियसली हमारे देश के अंदर एक कानून है, उस कानून का नाम है इंडियन टेलीग्राफ एक्ट 1885। इस एक्ट की, इस एक्ट की सेक्शन 5 सब क्लोज 2 के अनुसार कोई भी सार्वजनिक अपस्थिति यानी अगर पब्लिक इमरजेंसी हो और या फिर पब्लिक इंटरेस्ट की बात आ जाए तो केंद्र सरकार या राज्य सरकार फोन टैप कर सकती है।
यानी अगर कल को कोई ऐसी इमरजेंसी या फिर भारत की ऐसी कोई इंफॉर्मेशन बाहर जा रही है और हमें जरूरत है ये जानना कि ये व्यक्ति बाहर भेज रहा नहीं भेज रहा, तो वहां पर फोन टैप किया जा सकता है। और यह आदेश तब जारी किया जा सकता है यदि केंद्र सरकार और राज्य सरकार इस बात से अगर वो सेटिस्फाई हो रहे हैं कि भारत की संप्रभुता और अखंडता यानी सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया या फिर राज्य की सुरक्षा या फिर विदेशी राज्यों के साथ जो भी हमारे देश के साथ दूसरे दूसरे देश हैं उनके साथ हमारे मैत्रीपूर्ण संबंध है, सार्वजनिक व्यवस्था अथवा उनके साथ किसी अपराध को रोकने के लिए सार्वजनिक सुरक्षा के हित में, यानी हमारे यहाँ पर पब्लिक इंटरेस्ट के बात करें तो इस हित के अंदर ऐसा काम कर सकते हैं, ऐसा करना आवश्यक हो जाता है तो फोन टैपिंग किया जाता है। क्लियर। अब यहां पर एक एग्जाम्पशन दिया गया है। भाई देखो, हमारे देश के अंदर जो जर्नलिस्ट हैं या जो न्यूज़पेपर है, ऑब्वियसली वो बाहर के देशों से बात तो करते ही हैं, तो वहां पर क्या है कि एग्जाम्पशन दिया गया है केंद्र सरकार और राज्य सरकार से मान्यता प्राप्त जो भी संवाददाताएं हैं, जो भी एजेंसीज हैं, भारत में प्रकाशित होने वाले जो भी प्रेस संदेशों को इंटरसेप्ट नहीं किया, नहीं किया जाएगा जब तक कि इसकी उपधारा के अंतर्गत उनके प्रसारण को प्रतिबंधित नहीं किया गया हो। मतलब कि अगर जरूरत पड़े तो वहां पर भी किया जा सकता है। सिंपल सी साफ भाषा में ये है। एग्जम्पशन का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं होता कि आप प्रेस के ऊपर कर ही नहीं सकते। भैया कल को तो एक इंडिया न्यूज, मतलब उस चैनल का मुझे नाम याद नहीं आ रहा, न्यूज वन करके है, वो केरला का न्यूज चैनल है, उसको बैन कर दिया गया है भारत सरकार ने, क्योंकि वो भारत की इंफॉर्मेशन दूसरे देश में भेज रहा था, ये कहते हुए उसको बैन किया गया है भारत के अंदर। तो ये कर सकते हैं। और यहां पर जो भी प्राधिकारी यानी कि जो भी अथॉरिटी होगी, जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होगी, उसके पास रिकॉर्डेड रीजन होने चाहिए फोन टैप के राइटिंग के अंदर, मतलब लिखित के रूप में होने चाहिए कि उन्होंने फोन टैप किया है, उसके कारणों की वो जानकारी दें अनिवार्य रूप से। क्लियर। अब फोन टैपिंग हेतु मतलब कि कौन ऑथोराइज करता है, हु ऑथोराइज फोन टैपिंग। देखिए फोन टैपिंग करने का जो प्रावधान है भारतीय टेलीग्राफ संशोधन नियम 2007 की धारा 419 ए में किया गया है। केंद्र सरकार के मामले में फोन टैपिंग जो है वो भारत सरकार के जो गृह मंत्रालय यानी होम मिनिस्ट्री है, वहां के जो सचिव है उनके आदेश के द्वारा किया जाता है। यानी सेंट्रल लेवल पे तो हो गया, सेंट्रल लेवल पे सेक्रेटरी के आदेश के द्वारा हो गया। स्टेट लेवल पे अगर बात करूं तो फोन टैपिंग हो तो स्टेट लेवल में जो गृह विभाग होता है ना, जो होम होम स्टेट होता है या फिर जो हो गया ना हमारा गृह विभाग, यहाँ के जो सेक्रेटरी होते हैं उनके आदेश के द्वारा किया जाता है। क्लियर। एक आती है हमारे सामने इमरजेंसी सिचुएशन। अब इमरजेंसी सिचुएशन में क्या होता है कि ऐसे अधिकारी द्वारा आदेश जारी किया जा सकता है जो भारत के संयुक्त सचिव के पद के नीचे का न हो।
जिसे केंद्रीय गृह सचिव या राज्य गृह सचिव द्वारा अधिकृत किया गया हो। और एक कभी-कभी ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है हमारे सामने कि दूर दराज के ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर अभी तुरंत उन कारणों मतलब कि उन निर्देशों को प्राप्त करना संभव नहीं है और हमें बहुत ज्यादा जरूरी है कि इस इंसान का फोन टैप किया जाए, हमें इसकी इंफॉर्मेशन चाहिए ही चाहिए। तो वहां पर क्या होता है कि केंद्रीय स्तर पर एक अधिकृत कानून प्रवर्तन एजेंसी के प्रमुख या दूसरे वरिष्ठतम अधिकारी के पूर्व अनुमोदन से कॉल को इंटरसेप्ट किया जा सकता है। और साथ ही साथ राज्य में अगर बात करें तो इंस्पेक्टर जनरल के रैंक से नीचे नहीं होना चाहिए, तो ये कर सकते हैं। यानी यहां पर प्रावधान दिया गया है सेक्रेटरी से भी नीचे आ सकते हैं, लेकिन वो कब, जब आपको लगे कि यहां पर आप तुरंत मतलब कि यहां पर परमिशन नहीं ले पा रहे हैं, तो उस कंडीशन पे हो रहा है। अब प्राप्त आदेश ये ले लिया, आदेश ले लिया बिना मतलब कि अथॉरिटी, जो रियल अथॉरिटी है उससे बिना पूछे, तो तीन दिन के अंदर अंदर जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, जो रियल अथॉरिटी है, उसको सूचित करना अनिवार्य है और सात दिन के अंदर अंदर उनसे स्वीकार्य या अस्वीकृत किया जा सकता है। सात दिन में उनके पास होंगे। अगर वहां पर ये जो सक्षम अधिकारी है यानी जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, पुष्टि निर्धारित सात दिन के भीतर प्राप्त नहीं होती है, उनको मतलब कि नहीं मिली अथॉरिटी, मतलब कि उन्होंने सेटिस्फाई नहीं किया कि भाई जो आपने किया वो सही था या गलत था, उन्होंने अभी तक कुछ नहीं बताया, तो ऐसा माना जाएगा कि सात दिन तक आपको कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया तो वो ऑटोमेटिकली जो इंटरसेप्शन है वो खत्म हो जाएगा, यानी आप फोन टैपिंग नहीं कर सकते हो। अब यहां पर आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि केंद्र सरकार ने वर्ष 2021 में Indian telegraph right of way नियम 2021 को अधिसूचित किया था। एक चीज ये ध्यान रखने। अब यहां पर what are the check against misuse, अगर कोई मिसयूज कर रहा है इस चीज का तो उसको कैसे चेक किया जाएगा। एक है यहां पर लास्ट रिपोर्ट, अंतिम उपाय के रूप में कानून में स्पष्ट किया गया है कि इंटरसेप्शन का आदेश तभी दिया जाना चाहिए जब सूचना प्राप्त करने का कोई अन्य तरीका नहीं बचा हो, तब वहां पर इंटरसेप्ट यानी फोन टैप किया जाता है। अब इंटरसेप्शन का नवीनीकरण यानी रिन्यूअल ऑफ इंटरसेप्शन, इंटरसेप्शन के जो निर्देश लागू रहते हैं यहां पर बोला गया केवल साठ दिनों के लिए ही वैध होते हैं, और अगर इसको रिन्यू करवाओ तो ज्यादा से ज्यादा ये एक सौ अस्सी दिन तक बढ़ा सकते हो। एक सौ अस्सी दिन के बाद आप किसी भी इंसान का फोन टैप नहीं कर सकते, ये बात बोली गई है यहां पर। अब यहां पर एक आवश्यक कारण बोला गया है कि रीजन नीडेड। अब जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उसके द्वारा जो जारी किए गए जो आदेश हैं उसके आवश्यक कारण होना चाहिए कि क्यों उन्होंने फोन टैप किया, उसका एक वैलिड रीजन होना चाहिए, उसकी एक यहां पर कॉपी होनी चाहिए और उसको एक कमेटी कमेटी में यानी समीक्षा जो रिव्यू कमेटी है उसको जो वर्किंग सेवन डेज है उसके पास भेज देनी चाहिए ताकि वो रिव्यू कर सकेंगे बात सही बोली गई है यहाँ पर, यहाँ पर जो इन्होंने फोन टैप के आदेश दिए वो सही किए या नहीं किए। अब केंद्र में जो समिति होती है, जो समिति होती है केंद्र में बात करें, इसकी अध्यक्षता कैबिनेट सचिव द्वारा की जाती है और जिसमें कानून और दूरसंचार के जो सचिव होते हैं वो इसके अंदर शामिल होते हैं, यानी लॉ एंड टेलीकॉम सेक्रेटरीट यहाँ पर एज ए मेंबर होते हैं। यहाँ पर अध्यक्षता कौन करता है? कैबिनेट सचिव कर रहे होते हैं, क्लियर, कैबिनेट सेक्रेटरी करते हैं, इसके हेड ये होते हैं। और राज्यों में जो इसकी जो हेड होते हैं वो चीफ सेक्रेटरी होते हैं, और इनके अलावा जो लॉ और जो होम सेक्रेटरी यहाँ पर इसके मेंबर होते हैं। अब समिति के जो अपेक्षा की जाती है, समिति से जो अपेक्षा की जाती है कि वो सभी इंटरसेप्शन को सही से चेक करेगी, और यहाँ पर समीक्षा के लिए दो महीने से कम से कम एक बार तो बैठक आवश्यक हो कि भाई जो भी इंटरसेप्शन पड़े हैं उनका रिव्यू किया जाए दो महीने के अंदर अंदर उनकी बैठक करके, क्लियर। अभी यहाँ पर अभिलेखों को नष्ट करना यानी डिस्ट्रक्शन ऑफ रिकॉर्ड। अब नियमों के तहत कहा गया कि ऐसे निर्देश से संबंधित रिकॉर्ड हर छह महीने में नष्ट कर दिए जाएंगे जब तक कि ये कार्यात्मक आवश्यकताओं के लिए जरूरी न हो या होने की संभावना न हो। मतलब कि आने वाले टाइम में अगर उनकी जरूरत पड़ रही है तो उनको रखो, नहीं है तो जो इंटरसेप्ट किया है आपने, जो रिकॉर्ड किया उनको खत्म कर दो, ये बात बोली गई है। और साथ ही साथ जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनको भी ये बात बोली गई है कि दो महीने के अंदर अंदर इंटरसेप्शन हो गया, मतलब कि कॉल रिकॉर्डिंग होगी, किसी का फोन रिकॉर्ड हो गया, उसके दो मतलब अब वो खत्म हो गया, अब रिकॉर्ड नहीं हो रही, तो उसके दो महीने के बाद जो है, दो महीने के अंदर अंदर वो आपके पास जो रिकॉर्ड है उनको खत्म करना जरूरी है, ये बात है। अब इसके बाद बोला गया कि आगे की राह क्या है। देखिए एक हमारे यहाँ पर आता है निजता का अधिकार, यानी राइट टू प्राइवेसी एक होती है पर्सनल लिबर्टी, यानी व्यक्तिगत स्वतंत्रता, और इसके बीच जो संवाद जो न्यायालय है उसके उसके द्वारा स्पष्ट रूप से देखा गया। साथ ही साथ व्यक्तिगत संचार को भी टैप करने की आवश्यकता होती है। देखिए हम माना हमारे देश में एक राइट टू प्राइवेसी है, पर्सनल लिबर्टी, आर्टिकल 21 हमें इतनी राइट्स देता है, इतनी आजादी हमें देता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि हम जो मन में आए वो कर ले। सरकार या फिर कहें कि न्यायालय ने ऐसा बोला है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो फोन टैप किया जा सकता है, और होता भी है। व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा और गोपनीयता बनाए रखना एक आवश्यक सर्वोपरि है, डेफिनेटली एक प्रायोरिटी दी जाती है इसको। लेकिन जब बात आ जाए पब्लिक इमरजेंसी या पब्लिक इंटरेस्ट की, तो किसी व्यक्ति की जो गोपनीयता है यानी उसकी जो प्राइवेसी है भंग करते हुए एक एकत्रित गई एकत्रित की गई जानकारी संवेदनशील प्रकृति के कारण गोपनीयता रखते हुए न्यायालय द्वारा स्थापित प्रक्रिया का पालन किया जाना चाहिए, यानी प्रोसीजर स्टेबलाइज बाय कोर्ट वो वहां पर लागू होगा, जो यहां पर लॉ दिए गए हैं उसके अकॉर्डिंग काम किया जाएगा। अब यहां पर बोला गया कि court has establish a fair and just procedure to keep the check and balances so that no misuse of power take place. मतलब न्यायालय को भी यहां पर एक्टिव रहना होगा कि किसी भी तरीके से ये जो पावर है फोन टैपिंग की, इसका गलत यूज ना हो, चेक एंड बैलेंसेस बना रहे कि भाई क्यों किया, क्या रीजन था, सारी चीजें यहाँ पर बनाई रखी जानी चाहिए।
उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये फोन टैपिंग से रिलेटेड इशू समझ में आ गया होगा। फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके एक सब्सक्रिप्शन से, आपके लाइक से। और कमेंट भी कर सकते हैं आपको क्या समझ नहीं आया, क्लियर। और शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.